oneplus nord 3, हाँ गाइस, यहाँ पे oneplus की तरफ से oneplus nord 3 आप लोग जानते हैं कि बहुत सारे लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और इस में हम बात करने वाले हैं oneplus के nord 3 के बारे में। तो पूरा वीडियो देखिएगा, जल्दी वो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया आपने नहीं किया आज का वीडियो। यहाँ पर जो oneplus का nord 3 है, यहाँ पर लोगों को इतना वेट है इस फ़ोन का बहुत टाइम से, और हमने इसको बहुत सारे वीडियोस बनाए और उसके लिए लाइक आप लोगों ने जो प्यार और जो व्यूज़ एंड जो सपोर्ट दिया है उसके लिए मैं बहुत बहुत thank you करता हूँ आप सब लोगों का कि आप लोगों ने इतना प्यार और इतना सपोर्ट और इतना व्यूज़ दिया। आने वाले समय भी हम और बनाएंगे nord 3 के ऊपर वीडियो। तो मैं यही कहता हूँ, जो लोग कहते हैं बार बार वीडियो बनाते हैं उसके लिए मैं यही कहूँगा कि देखिए oneplus nord 3 की इतनी डिमांड है कि आ, होता क्या है ना कि लोग वेट करते हैं कि उसका अपडेट आए, कब आएगा कब आएगा। तो वो मैं कोशिश करता हूँ शेयर करने में अपने चैनल पर। तो उसमें अगर आ, उनको हेटर्स को बुरा लगता है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, बट जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो मेरे जो बहुत अच्छा मुझे प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं, उनके लिए मैं बहुत बहुत thank you करता हूँ उन लोगों को। अब बात करते हैं स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर nord 3 की बिल्ड डिज़ाइन की अगर हम बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रीमियम बिल्ड डिज़ाइन आपको देखने मिलने वाला है और बहुत ज़्यादा बढ़िया लुक यहाँ पे साथ आपको मिलने वाला है oneplus nord 3 का। अगर हम डिस्प्ले बात करते हैं तो डिस्प्ले आपको 6.5 इंच का नहीं 6.6 इंच का फ्लूइड एमोलेड पैनल मिलने वाला है, वो भी सेंटर पंच होल के साथ, और 120 रिफ्रेशिंग रेट भी आपको देखने मिल जाने वाली है। तो आप कह सकते हैं कि जो डिस्प्ले क्वालिटी है बहुत अच्छी दी गई है एंड बड़ा डिस्प्ले दिया गया है, जो मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया बात लगी। जरा मैं चिपसेट में बात करता हूँ तो चिपसेट में डायमेंसिटी का 8200 वाला चिपसेट देखने मिल सकता है। तो परफॉर्मेंस के मामले में इसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा तगड़ी हो जाने वाली, बहुत ही बढ़िया हो जाने वाली है। तो डेफिनेटली गेमिंग के मामले में भी अगर आप लोग उसकी फ़ोन को गेम वेम खेलोगे या हैवी टास्क करते हो तो ना कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर मैं चिपसेट की हो गई बात तो कैमराज में आ जाते हैं। तो मेन कैमरा आपको फिफ्टी पिक्सल का देखने मिल जाने वाला है और वो सोनी का सेंसर होने वाला है। ओ I S का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, अल्ट्रा वाइड मिल जाएगा और यहाँ पे एक माइक्रो लेंस मिल जाएगा, ट्रिपल रियर कैमरा आपको मिलने वाले हैं। सेल्फी में थर्टी पिक्सल की सेल्फी मिल जाएगी, वहाँ से वन थाउजेंड एटी में वीडियो बना लोगे तो वो भी ठीक ठाक है। तो आप कह सकते हैं कैमरा क्वालिटी फ़ोन की बढ़िया है। बैटरी में आ जाते हैं चलिए, तो बैटरी आपको अराउंड साढ़े चार एम एच की मिलने वाली है, plus type C, hundred two hundred one twenty volt भी देखने मिल सकते हैं, बट हंड्रेड वोल्ट की अब लीक्स आ रही हैं। तो हंड्रेड वोल्ट मतलब पच्चीस मिनट में फ़ोन फुल चार्ज होने वाले है, जीरो टू हंड्रेड। बहुत अच्छी बात लगी मुझे, because यार मतलब ये आने वाले समय में और मैं चाहता हूँ और ब्रांड्स लेकर आएँ, तो बहुत अच्छा काम किया यहाँ पे oneplus ने, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा है। यूआई में Android thirteen out of the box होगा, यानी आपको ऑक्सीजन ओएस के साथ रन करने वाला है। ये है पूरा यहाँ पर oneplus की तरफ से oneplus Nord 3 and definitely specification वैसे मैंने आपको बताई बहुत ज़्यादा प्रीमियम और बहुत ज़्यादा बढ़िया यहाँ पे आपको देखने मिल जाती हैं। तो डेफिनेटली हम एक्सपेक्ट करते हैं कि oneplus इसको बहुत जल्द इंडिया के अंदर लेकर आए, because यहाँ पर जो oneplus है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया काम यहाँ पे कर रहा है। फाइनली बात करते हैं प्राइस एंड लॉन्च के बारे में, तो कहा जा रहा है इंडियन मार्केट में इस फोन की जो प्राइस होने वाली है वो अराउंड होने वाली है थर्टी फोर या थर्टी फाइव थाउजेंड करीब, क्योंकि nord 2t आप लोगों को याद होगा twenty eight thousand nine ninety nine rupees में गया था। तो ये कहा जा रहा है कि अराउंड थर्टी थ्री या थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ में इंडिया में आ सकता है। तो वो ज़्यादा हो जाता है because of अगर चार पाँच हज़ार रुपये आप इंक्रीज़ करते हो ना तो ज़्यादा हो जाता है। तो मेरे हिसाब से तो ये ज़्यादा अच्छी बात नहीं है because यहाँ पे नॉर्ड सीरीज़ में ना ऑफर्स भी नहीं मिलता और ना इसका प्राइस ड्रॉप देखने मिलता है। तो that's why मैं चाहता था कम से कम तीस हज़ार रुपये में लॉन्च कर देना तो बढ़िया हो जाता। अब let's see अगर सरप्राइज़ मिल जाए तो अलग बात है। एंड फाइनली हम बात करते हैं इसके लॉन्च के इवेंट की। तो भाई यहाँ पर बहुत टाइम से लोग इंतज़ार कर रहे हैं। जुलाई में नॉर्ड टू टी लॉन्च हुआ था, उसके बाद से लेकर जो एक हाइप बनी हुई है इसकी, तो वो बात कर लेता हूँ मैं। बोला जा रहा है कि ये आपको मार्च के मंथ में इंडिया के अंदर आ सकता है। तो अगर आप लोग इंतज़ार कर रहे हो तो थोड़ा और आपको वेट करना पड़ सकता है यहाँ पर nord 3 के लिए। तो ये आप लोग देख लेना। हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कोशिश करते हैं यहाँ पे आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट लेकर आने के लिए और डेली एक वीडियोज़ लेकर आएँ, बट एक वीडियो कभी कभी नहीं हो पाता है, उसके लिए सॉरी। बस इस वीडियो में रखता हूँ, until then thanks for watching.